भारत का सबसे मशहूर पहलवान परिवार फोगाट परिवार की सबसे छोटी बेटी ritu phogat आज अपना जन्मदिन सेलिब्रेट कर रही है। रितु ने यह खास दिन अपने फ्रेंड्स और फॅमिली के साथ सेलिब्रेट किया और कई तरह के केक्स भी काटे। आपको बता दें, भारत की महिला पहलवान ritu phogat कुश्ती के अखाड़े में अपना दम दिखाने के बाद अब मिक्स मार्शल आर्ट्स MMA में अपना जलवा दिखाने को पूरी तरह से तैयार हैं और इस खेल में भी उनका लक्ष्य विश्व चैंपियन बनकर भारत को मजबूत पहचान दिलाना है। रितु ने कहा कि वह MMA में विश्व चैंपियन का तमगा हासिल करने वाली भारत की पहली खिलाड़ी बनना चाहती है। रितु ने आगे कहा, मैं शुरू से ही कुछ अलग करना चाहती थी और शुरू से ही मिक्स मार्शल आर्ट्स देख रही थी। मैं हमेशा सोचती थी कि MMA में भारत से कोई विश्व चैंपियन क्यों नहीं है और यही वजह मुझे MMA में लेकर आई। रितु ने नवंबर 2017 में सिंगापुर में हुई अंडर 23 कुश्ती चैंपियनशिप के 48 किलो भार वर्ग में रजत पदक जीता था और उन्होंने सिंगापुर में ही MMA की ट्रेनिंग भी हासिल की। रितु ने MMA की ट्रेनिंग के लिए evolve MM training gym join की और वहीं से अपनी ट्रेनिंग पूरी की। सभी को उम्मीद है कि रितु इस खेल में भी भारत का नाम रोशन करेगी। रितु के पिता द्रोणाचार्य अवार्डी महावीर पहलवान, उनकी बहन गीता और Babita Phogat कहती है, हमारा परिवार रेसलिंग की वजह से जाना जाता है, लेकिन रितु ने इससे अलग MMA से जुड़ने का फैसला लिया। वो कुछ नया करना चाहती थी और हमेशा मिक्स्ड मार्शल आर्ट्स की फाइट यूट्यूब पर देखा करती थी। इससे रितु की रुचि इसमें जाने के लिए और बढ़ी और इसकी प्रोफेशनल ट्रेनिंग भी ली। अब रितु ने पहले मिक्स मार्शल आर्ट चैंपियनशिप में उतरते हुए गोल्ड जीतने के लिए तैयारी कर ली है। उन्हें पूरा विश्वास है रितु उनकी उम्मीदों को ज़ाया नहीं करेगी और अपनी देसी फाइटिंग के बूते जलवा दिखाकर पूरे विश्व में भारत का नाम रोशन करेगी। हम ritu phogat को उनके जन्मदिन की बधाई देते हैं और आशा करते हैं कि रितु MMA में जीतकर पूरे विश्व में भारत का नाम रोशन करें। और भी ताज़ा तरीन अपडेट्स के लिए लाइक करें, फॉलो करें, सब्सक्राइब करें Gajab Khabre.